तो कैसे हैं दोस्तों आप लोग स्वागत आपका आज की इस फ्रेश वीडियो में जैसा कि दोस्तों आप लोगों इस थमनेल पर देखा होगा यहां पर हम लोग प्राइज मैक्स ग्लोबल वेंचर लिमिटेट के बारे में बात करने वाले हैं कुछ निउस वगएर इसमें आ बाके की किस रेश वहार हैं यान की चुनोर ओक्रांगे, और आपको, क्या बाइंग पोस्तों इस देख भर देख रहे बनानों चाहिए या पिर भाए और दोस्त Нचाहिए कर दू, यहां पर क्लेर कर दो हमारों जूर्व यहां पर व्यू का व्यू बिलकुल नहीं होगाय ओंट इंड भीव कृट demo आने कमली में गलती हैं यह उंड जा में पर फारीं कोई करते हैं so hello and welcome guys this is kunal and you are watching market capital so without wasting any time let's roll the intro तो सबसे पहले दोस्तों कि यहां पर price max global key fundamental चीज़ों को देखेंगे और यहां पर price max global key fundamental चीज़े दोस्तों यहां पर आपके सामने हादिर है और आज मैं दोस्तों यहां पर वीडियो को थोड़ा सा अलग करना चाहूंगा मैं एक मिनट के लिए यहां पर वीडियो को पॉस करूंगा और मैं निगिटिव और थर्ड जो दोस्तों यहां पर promoters holding जो खास बात है देखने की promoters holding ना के बराबर है एक परसंड का promoters holding है promoters का पूरा भरोसा companies पर से उठ चुका है यहां पर सारे शेर्स जो है वो पब्लिक के पास है यानि कि हमारे और आपके पास है और दोस्तों यहां पर बात करूंगा return चारो return ratio को मैं एक साथ यहां पर consider करना चाहूंगा तो यहां पर देख सकते हो चारो return ratio जो वो काती ज्यादा यहां पर खराब है बहुत ज्यादा खराब है यहां पर return ratio तो company जो उतना ज्यादा यहां पर profit generate नहीं कर पा रही अपने capitals को यूज करके अपने assets को यूज करके इसलिए इसका return on capital employed return on equity return on assets और earning per share यह चारों चीज़े दोस्तों यहां पर negative में है आपको यहां पर ध्यान देनी वाली बात बहुत ज़रूरी यहां पर return on equity आप तीन सालों का देख सकती यह भी बहुत बढ़ी negative चीज़े यह बहुत आप तो अच्छी बात की दूस्तों अच्छी बातों में बस पहला जो सब्सक्राइब पाइबatar maat्स को ही आपक का पॉइंट सकते हो डेंट बहुत ही ज्यादा यहां पर दोस्तों कम देखने को मिल रहा है 1.25 करोर के आवक गास का यहां पर नहीं है म variability के लिए बहुढ़ ज्यादा अच्छी बात है यह कंप सकते हो यह भी एक आब value भी आपको 10 रुपे के आसपास की मिल रही है मतलब 10 रुपे की मिल रही है तो जब स्टॉक होगा तो number of shares सबके बास बहुत जादा यहां पर हो जाएंगे तो यह भी एक positive चीज इसको भी consider करके चलते हैं net profit में देख सकते हैं दोस्तों पिछले साल के मुकाबले यहां पर काफी तेजी से growth देखने को मिला है यहां पर आप देखते हैं तो 65% की तेजी देखने को मिली है profit के growth में और अभी तक जो इसने और क्योंकि हम लोगों नहीं यहां पर long term का view मैंने सुर्वात में clear कर दिया था long term का view यहां पर होने वाला है हम लोग का तो मैं आपर बता दोस्तों कि यहां पर price max global venture limited long term के view से बिल्कुल भी दोस्तों मुझे यहां पर सही company नहीं लग रही है इसका main reason दोस्तों यह आप दे profit and loss statement पर भी आ जाते हैं and profit and loss statement पर आनेक बाद आप देखोगी यहां पर कि जो net profit है यह बहुत ज्यादा कभी ऊपर गया ही नहीं है आप देख सकते हो ना ही इसका sales बहुत ज्यादा high गया हुआ है कभी भी इस level की company मैंने बहुत तारी देखी है कापी अच्छे profits दोस्तों कम stock नहीं है तो दोस्तों मेरा इस पर overall negative view है आपको कोई भी news देखकर इस पर बिल्कुल नहीं trade करना चाहिए बिल्कुल इसमें position नहीं बनाना चाहिए आपकी कुछ और यहां पर राय हो सकती है मैं आपके यहां पर decision की बहुत जादा respect करता हूँ तो चलिए दोस्तों यहां प मैं बहुत जाते हैं यहां पर risky trader नहीं बनना चाहता तो दोस्तों यहां पर news पर चलते हुगे हम दोग यहां पर clear कर लेते हैं कि news में क्या किस ratio में हमें shares का spirit होने का news है और किस ratio में हमें shares वो मिलने वाले हैं तो जल्दी से यहां पर हमारा website खुलने वाला है और अगर आप चाहुत यहां पर इसके website पर जाकर visit कर सकते हो यह जो basically दोस्तों ट्रेडिंग में काम करती है मतलब कि आप देख सकते हो आप पर पढ़ सकते हो commodity business और finance business में की जो trading होती है na commodities की उसमें दोस्तों यह basically deal करती है company और भी इसके अलग-अलग तरक के यहां पर चोटे-मोटे काम ह तो मैं पर चोटा सा आपको brief detail मैंने दे दिया यह दोस्तों यहां पर देखिए हमारी economics time के यहां पर जो website है वो खुल चुकी है आप यहां पर देख सकते हो main चीज़े जो है मैं आपको यहां पर दिखा दोस्तों पहले update देख लो announced date था April यहां पर April नहीं 4 September 2021 और यहां पर old face value जो है वो 10 रुपए की थी यानि कि अभी तक 10 रुपए की है new face value जो है दोस्तों वो 1 रूपीज के हो जाएगी यानि कि 10 to 1 के ratio में दोस्तों यहां पर split किया जा रहा है यानि कि splits किया जा रहा है 10 to 1 के ratio तो यानि कि अगर आपके पास एक share आपने इस company के खरीद रखे है तो आपके automatic 10 shares में यहां पर convert हो जाएंगे जिस date को इन्होंने यहां पर access build का date दिया हुआ है अगर आप इसके पहले से ही shareholder होत तो और यहां पर मैं बता दूं कि जिस तारिक को यहां पर यानि कि 22, 10, 2021 को जिस जो भी price चल रहा होगा उसके अनुसरा दोस्तों यहां पर जो record date एक brief में मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि record date उस date को कहते हैं जब company की जो management है वो shareholders की list को check करते हैं तो वो जो चेक करने का date है वो 25 तारिक को है इसका मतलब अगर आप अभी share खरीतते हो चुकि इंडिया में T2 working days का यहां पर settlement चलता है तो दो दिनों में shares जो आप पर shareholder बन जाओगे तो शेयर बन जाओगे तो 25 तारिक को आपका भी नाम उसमें देखने को मिलेगा 25 तारिक को कि हाँ डैस डैस कुमार नाम के बंदे इस shareholder के मतलब इस share के holder है तो इनको भी spirit का फाइदा मिलना चाहिए आपके भी shares तो है वो 10 times यहां पर multiple हो जाएंगे ले तो इस थिती में दोस्तों आपको यहां पर spirit का फाइदा नहीं मिलेगा आपके shares 10 times नहीं होगे एक बार दोस्तों मैं आपको यहां पर document करूंगा कि आप खुद भी इस बारे में अपनी research on analysis कर ले उसके बाद ही आप इस stock में पैसा लगाए और एक बार record date, spirit date आप अपने से पर depend करता है तो आप मुझे comment section में यहां पर बता सकती हूँ, उमेद करता हूँ यहां पर वीडियो आपको अच्छा लगाँगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को बिल्कुल से subscribe करना ना बोलें और वीडियो को like भी करना ना बोलें, मिलूंगा दोस्तों next वीड and good bye